आईए मैं एक ऐसे कवी को आमंत्रित कर रहा हूं मैं दावा करता हूं जितने फेट आप उछले हैं उससे दुगूनी फेट उठना जाए तो मेरा नाम लही है जो अपने बारे में लिखता है कि प्रने की चांदनी से फिर मदुरु उपवास ले लेंगे किया है प्रन अभी हमने कि हम उपवास ले लेंगे तरी अलकों से पलकों तक हमारे हूप शुने दो तुर्वे बस चुनकर जी भर सुप सन्यास ले लेंगे आपकी कमजोर तालिया नहीं जड़ा दोनों हाथ उपर उठाकर जोरदार तालियों के बीच लखीमपुर खीरी से पधारे मेरे प्रिये भाई नवल सुधान्सु का स्वागत करे आज करवा चौच बद है भाई सलाम करता हूं आपको प्रणाम करता हूं लखिमपुर खीरी की भूमी से आया हूं गौतम बहुत प्यारे लग रहे हो अभी चांद तुम्हारे पास नहीं है जिस दिन हो जाएगा तुम भी चांद हो जाओगे मेरा आशिरवाद मंच बहुत स मारो लाठी डंडे जगनों से काम नहीं चलेगा मैं इशारा करता हूं छोटा साव चुकी बनारस हिंदु विश्विद्याले में खड़ा हूं और आपकी बात ना करूँ आपके मन की बात ना करूँ तो ये सारा महला जो तो तो इतने सदमें बैठा है जागरत होना है सारी नफरत मतवर के मिटाने आए हैं बात है ये पते की तो बताने आए हैं बात है ये पते की तो बताने आए हैं रूट कर बेठो हूम ऐसे हमगी की तरह रूट कर जब जुनना गिली पंती पर रूट कर बेठो हूम ऐसे हमगी की तरह जैसे हम राम का ले बनाने आए है अपैसे हम राम का मंदिर बनाने आये हैं चार पन के और सुनना उस देवता के नाम ये जिसके शत्रचाया के नीचे हम सबी लोग बैठे हैं मैं अभी कुरे देश की महबत पढ़ रहा हूँ मैं आप सब्की भी महबत पढ़ूँगा 12 से 15 मिनिट का समय मिला है लेकिन आप अपनी उस सब की महबत में जुड़ जाना कि एक दिन एक दिये ने कहा वाँ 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 एक दिन एक दिये ने कहा मन पतंगे सकोई नहीं रुख जाईए काम भी फिले मुई काईए जा बुखार हो थोड़ा सा वेट कर लीजे एक दिन एक दिये ने कहा मन पतंगे सकोई नहीं और तब भगीरत सकोई नहीं जल भी गंगे सकोई नहीं तब भगीरत अगली पल की पर जुमेंगे मेरा दावा है तब भगीरत सकोई नहीं जल भी गंगे सकोई नहीं और जूमते बादलों ने कहा इंद्र धन्शों का भ्रम मिट गया जूमते बादलों ने कहा इंद्र धन्शों का भ्रम मिट गया रंग सारे मिले हर जगा जरा दोनों भुजाएं थे आंकाश में कि रंग सारे मिले हर जगा पर तिरंगे सकोई नहीं रंग सारे मिले हर जगा पर तिरंगे सकोई नहीं चार पंग के बाद की मुहबतों के नाम पढ़ता हूं हाला कि आप बैठे इसी हिसाब से हैं कि आपका चांद किसी और के पास किसी का चांद किसी के पास और जो सबसे ज़्यादा खुश है मुझे लगता उनका चांद उनी के पास है लेकिन मेरे मित्रों, मेरे दोस्तों, मेरे भाईयों ये चांद कहीं भी हो अगर चला गया हो तो मेरी और से चार पंक्तियां दे देना मैं उल्टी बात करूँगा लेकिन आपके मन में जो लगे तो मुझे आशिरवात देना साथ देना समर्थन देना एक लड़की के नाम एक संदेश देता हूं संदा चली गई कहना क्या है आपकी और से अब न पायल निहारो जो दी थी तुम्हें अब न पायल निहारो जो दी थी तुम्हें और न बिंदिया सवारो जो दी थी तुम्हें जा रही हो मगर ये सुनो जा रही हो जाओ मगर ये सुनो वो अंगुठी उतारो जो दी थी तुम्हें पत्र का रंग स्वयम ही धवल तुमने जो कुछ लिखा वो अमल हो गया तुम गई बात में क्या हुआ ये सुनो गीत तुम हो गई मैं नवल हो गया तुम हो गई मैं नवल हो गया चार पंके और आपके कदमों में देता हूँ अंगीत सुना है एक नगर की महकी मिठी आई है जिसने मेरे पत्र जलाए ठोप मेरे मुझको उस लड़की की चिट्थी आई है बहुत अबार मुझको उस लड़की की चिट्थी और उसी के नाम चार पंके आज के दिन के नाम कि मुझपर पूर्ण विराम लिखा है मेहंदी से ये कैसा पैगाम लिखा है मेहंदी से मेरा तो उससे भी मिलना जूलना है तुमने जिसका नाम लिखा है मेहंदी से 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 तुमने जिसका नाम लिखा है सुनाता हूँ चार बंगिया और सुनना सुनना मन से गीत सुना रहा हूँ आप से भी कुछी सुनना बीच वालों आपके लिए एक नई बात को कह रहा है पढ़ने के लिए मैं पढ़ दे रहा हूँ लेकिन आपका पूरा मन चाहिए पूरा समर्थन चाहिए कि तंसे मन पर चढ़ती है जे एन यू में बी एच यू मैं कोई नफरत की बात नहीं कर रहा हूँ एक वेंग दे रहा हूँ मुहबद के मात दे रहा हूँ कि तंसे मन पर चढ़ती है जे एन यू में उम्र कहां कब बढ़ती है जे एन यू में लड़का कब का पासवादी एच यू से बो लड़की अभी पढ़ती है जे एन यू में मैं सीरे सुनाता हूँ एक नदी को किनारे लिए छोड़ना और मन को मन के सहारे लिए छोड़ना मन को मन के सहारे लिए छोड़ना नेहगी डोर से बांध लेना जगत एक धागा हमारे लिए छोड़ना और मीत कंगन कलावे का बंधन करो मन के यग्यों पवीतों पे चंदन करो नेह का आचमन यग्यारं भकर नेह का आचमन यग्यारं भकर देह की पत्रिका का विमोचन करो करो देह की पत्रिका का विमोचन गीत पढ़ दू आप सबका मन हो तो तालियां दे दीजे मैं गीत सुनादेता हम वावा वज्वा एक लड़का है कुवारासा है कुवारा सा पुवारा नहीं है मैं तुम हो मुझे पता है लेकिन मेरी तरह भी देख लो मैं गीत सुनाता हूँ एक लड़का पंडी जी के पास जाता है और उन से कुंडली अपनी और उस लड़की की मंगवाता और कहता जी किसी भी लगन बिचारो पंडित कोई लगन बिचारो इन हाथों पर चंदन आए और तुम आओ तो तुम आओ तो तुम आओ तो दरपन दरपन आए दरपन दरपन सामन पहले ही पंकी देता है वो पंडित जी को कि कुंडलिया दोनों मिलवाकर अपने फेरे टाल गए हैं और भोजाई को लेकर भईया कल ही नेनी ताल गए हैं और पंडित विश्वा आंक सम्हारो रोड़। हम कान्य कुछ ब्रामण हैं सर्यू पारिट भी बैटोंगे होता है ब्रामणों में आक विश्वा गोद्र। ये सब कुछ होता है बस उसी की परंपरा से मैं लौक एक शब्द उठाते चलता हो कि पंडित विश्वा आंक सम्हारो रोड़। दूसरा बन सुनना अपने भाईया से कहता है कि घुमी करना अपने मन से और इठोरी जाना दोनों और हम दोनों की करे मनोती नीम करोरी जाना दोनों और उतारता है कि पंडित देवी देव विचारो पंडित देवी देव उचारो करमे उसका करधन आए तुम आओ तो तुम आओ तो तुम आओ तो दरपन दरपन सामन आए दरपन दरपन और दिभ्मंद ë आपको समर्फिक करता हूं विदा लेतां वहुत प्यार दिए बहुत अपर जैने भजा दीजीए evolet कि एक भोजबूरी ना धा था उसे मैंने उठाया ने लेकिन एक अक पंक्टी मैंने वहां से आप को समर्वित करने की कोशिश की नया प्रयोग किया कि सबका बाजा बाज गया है शादी हो गई कि सबका बाजा बाज गया है हमसे पीर न पाली जाए वो लड़का कहता है कि सबका बाजा बाज गया है हमसे पीर न पाली जाए सबका बाजा बाज गया है हमसे फीर न पाली जाए और अब की तो स्वीकार कर लिया अगला बरस न खाली जाए अब विदा देना मेरे दोस्तों मेरे मित्तों जो इदर सारे लोग एक मज़ तोकर के लखीमपुर के इस बेटे को आश्रबाद देना मैं आपके मन की बात करता हूं कि पंडित पकी से निकारो हो ही जाये निपढ जाये तो उसका मुखडा नेनन आए और तुम आओ तो ज़रा जुड़ जाए तुम आओ तो तुम आओ तो तुम आओ तो दरपन दरपन सामन आए दरपन दरपन सामन आए